मांस मच्छी से दस गुना ज़्यादा ताकत इस दाल में, केवल खाने का ये तरीका होना चाहिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको ऐसे दाल के बारे में बताने वाला हूँ, ताकतवर दाल के बारे में बताने वाला हूँ, जिसके प्रयोग से आप पुराने से पुरानी कमज़ोरी, चाहे किसी भी तरह की कमज़ोरी हो, आपके हाथ पैर कांपते हो, शरीर में बेवजह सुस्ती छाई रहती है, पूरे दिन कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है, या फिर हाथ पैर में दर्द देता हो, हड्डियों में दर्द देता हो। इसके अलावा अगर आप जिम जाते हैं, प्रोटीन डाइट की तलाश में है, तो ये वीडियो ध्यान से अंत तक देखिएगा और जिस दाल के बारे में बता रहा हूं उसे जरूर आप प्रयोग में लाइएगा। दोस्तों, जब भी सेहत से जुड़ी किसी भी तरह की कोई बात होती है ना, तो उससे लगता है कि मांस मच्छी खाना ही सबसे बेहतर है, लेकिन नेचर ने हमें कुछ ऐसी चीजें गिफ्ट की हैं जिन्हें हम सही तरीके से खाएंगे ना, तो मांस मछली से भी दस गुना ज्यादा ताकत पहुंचाती है। जी हाँ, मैं जिस चीज की बात कर रहा हूं वह है दोस्तों moth dal. वैसे तो इसके शरीर में बहुत से फायदे होते हैं, लेकिन बच्चों के शारीरिक विकास और मर्दों की अच्छी सेहत और कमजोरी को दूर करने के लिए moth dal बहुत ही अच्छी होती है। अगर आपके शरीर में वीर्य नाश करने की वजह से कमजोर हो चुकी है तो आप moth dal रोजाना खाना, आपके शरीर में ताकत स्फूर्ति कई गुना बढ़ जाएगी। चलिए सबसे पहले जानते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है, ताकि इसके प्रयोग से मांस मछली से भी ज्यादा फायदा मिल सके। दोस्तों, moth dal मूंग की ही तरह एक दाल है। इसकी गिनती मोटे अनाज के तौर पर होती है। इसको कई जगहों पर वन मूंग भी कहा जाता है। हालांकि इसकी खेती देश भर में की जाती है। तो आप क्या कीजिए, इस तरह का मोठ आप ना किराने की दुकान से ले आइएगा और यहाँ पर एक खाली कटोरी में moth dal को डाल दीजिए। दोस्तों, मोठ जो दाल है ना, ये, ये दालों का महाराजा इसे कहा जाता है। इसके सही तरीके से लेने से आपको बहुत फायदे मिलेंगे। तो यहाँ पर एक खाली कटोरी में moth dal डेढ़ मुट्ठी के बराबर डाल दीजिए। उसके बाद आपको इसे पानी में भिगो देना है। पानी उतना ही डालना है ताकि ये पूरी तरह से भीग जाए। दोस्तों, दिन भर के काम के बाद हमारे शरीर को ऐसी चीजें चाहिए होती है जिससे उनकी थकावट और कमजोरी दूर हो जाए, और moth dal उसके लिए बहुत ही फायदेमंद है, क्योंकि moth dal में प्रोटीन और कैल्शियम दोनों ही भरपूर मात्रा में होती हैं, जो हमारी हड्डियों को मजबूत करता है। और अगर आप जिम जाते हैं, सेहत बनाना चाहते, तो यहाँ पर भी ये जो moth dal है ना, वो फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि इसमें सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, जिंक, हर तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो सेहत बनाने के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं, जिससे रोजाना जिम जाने के बाद इसे खाने से सेहत आपकी बहुत ही तेजी से बनेगी। इसके अलावा जिन लोगों का शरीर जो है ना बुखार की वजह से कमजोर हो चुका है, या फिर वीर्यनाश की वजह से कमजोर हो चुका है, या फिर जिनकी इम्यूनिटी बहुत कमजोर है, सर्दी खांसी जुकाम जल्दी हो जाता हो, तो moth dal का पानी उनके लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसमें पाया जाने वाला जिंक इम्यून पावर को बढ़ाता है और फाइबर भरपूर मात्रा में होने की वजह से इसका डाइजेशन बेहतर तरीके से हो पाता है। इसे खाते रहने से सर्दी खांसी वाले छोटे मोटे कीटाणु तो हमें छू भी नहीं पाएंगे। इसके अलावा इस दाल में जैसे मैंने बताया कि प्रोटीन का खजाना है, इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है, तो शरीर में आई कमजोरी, जो मसल्स वीक हो गए हैं आपके, वीर्य नाश करने की वजह से आपके शरीर में बहुत बहुत भयंकर कमजोरी हो गई है, तो इस कमजोरी को भी ये मोठ की दाल और मोठ की दाल का पानी कमाल का काम करता है। आपको मोठ की दाल के साथ इसके पानी का भी सेवन करना है। इसके अलावा जिनको डायबिटीज है, जिनको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, जिनके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, दिल और दिमाग से संबंधित कोई रोग है, उनके लिए भी ये दाल गुणकारी होता है। इसके अलावा घर के छोटे बच्चे हैं जिनका शारीरिक विकास नहीं हुआ है, यानी कि उनकी हाइट ग्रोथ नहीं हो पाई है, काफ़ी दुबले पतले हैं, तो उनको रोजाना मोठ की दाल का पानी और मोठ की दाल खिलाना चाहिए। इसे लगातार पंद्रह दिनों तक खिलाने से उनके शरीर में ग्रोथ आनी शुरू हो जाती है, हड्डियों का विकास होना शुरू हो जाता है, हाइट ग्रोथ होती है। ये दोस्तों खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। रात भर भिगो कर क्या करना है आपको, सुबह मोठ की दाल को चबा चबा कर खा लेना है और बचा हुआ पानी आपको पी लेना है। लेकिन इसके साथ आपको एक्सरसाइज जरूर करना है दोस्तों, क्योंकि इसको पाचन के लिए आपको कुछ ना कुछ तो फिजिकल एक्टिविटी करना पड़ेगा। जब तक आप एक्सरसाइज या फिर व्यायाम नहीं करोगे तब तक इसका पाचन अच्छे से नहीं हो पाएगा, और इसका पाचन जब तक अच्छे से नहीं हो पाएगा तो आपके शरीर में लगेगा कैसे। तो इसलिए थोड़ा बहुत फिजिकल एक्टिविटी जरूर रखना। अगर आप जिम जाते हो, दौड़ लगाने के लिए जाते हो, तो जिम जाने के आधे घंटे के बाद या फिर दौड़ लगाने के आधे घंटे के बाद इस मोठ की दाल को चबा चबा कर खा लेना और ऊपर से पानी पी लेना। आप चाहो तो मोठ की दाल के साथ चने भी भिगो सकते हो, बादाम भी भिगो सकते हो, मूंगफली भी थोड़ी सी मात्रा में भिगो सकते हो। आप चाहो तो थोड़ी सी मात्रा में किशमिश भी इसमें भिगो सकते हो। दोस्तों इसे जरूर लगातार पंद्रह दिनों तक खाकर देखना, यकीन मानो आपका कायाकल्प हो जाएगा।